नहेमया नौ अध्याय उसका छह पद। तू ही अकेला यहोवा है, स्वर्ग वरन् सबसे ऊँचे स्वर्ग और उसके सब गण और पृथ्वी और जो कुछ उसमें है और समुद्र और जो कुछ उसमें है सभों को तूने ही बनाया और सभों की रक्षा तू ही करता है और स्वर्ग की समस्त सेना तुझी को दण्डवत करती है। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, मानमिन की ग्यारह हजार शाखा और संघी कलीसियाओं के सदस्य और जो पूरे संसार भर से इंटरनेट के माध्यम से इस सभा में शामिल हैं, United State, United Kingdom, Canada, Honduras, Peru, Bolivia, Argentina, Japan, Germany, France, Russia, Belgium, Netherland, China, Japan, Pakistan, Nepal, Indonesia, Philippines, Taiwan, India, Mongolia, Egypt, Israel, Kenya, Uganda, Burundi, Nigeria, Switzerland, South Africa और स्थानीय कलीसियाओं के सदस्य और पूरे संसार भर में इंटरनेट के माध्यम से जो लोग शामिल हैं और संडे स्कूल के विद्यार्थी और टीवी के श्रोताओं, ये स्वर की श्रृंखला का पांचवा सत्र है।
Sisters in Christ. Churches in United Honduras, Nigeria, This is the fifth heaven.
ऐसे बहुत से लोग हैं जो पहाड़ पर चढ़ने के लिए और वहाँ का रास्ता ढूँढने के लिए वो मैप का प्रयोग करते हैं
Get the nearing. Those
और वो मानचित्र वो हमें दिखाते हैं कि वहाँ पर किस प्रकार का रास्ता होगा और वो गहराई से हमें उन रास्तों के बारे में बताते हैं।
of the shape detailed
इसीलिए वो मैप हमें बताता है कि किस रास्ते से होकर हम जाएँगे और कहाँ हमें विश्राम करना है और वहाँ पहुँचने में कितना समय लगेगा।
arrest. Today I will speak about the whole structure, including the
इसी तरीके से मैं आज आपको पूरे स्वर्ग के राज्य के बारे में बताऊंगा और स्वर्गों के स्वर्ग के बारे में भी।
goes. We cannot
एक कहावत कहती है कि आप बहुत से पेड़ों में से होकर आप पूरे जंगल को नहीं देख सकते।
picture structure of the
मैं आपसे आशा करता हूँ कि आप इस संदेश के द्वारा आप अपने मन में स्वर्गीय राज्य की कल्पना करने पाएंगे।
according to the
यदि आप उसकी बनावट के अनुसार अपने आप को ढूंढते हैं कि आप अभी कहाँ हैं और उसके बाद आप अपना अंतिम उद्देश्य स्थापित करते हैं जहाँ पर आपको पहुँचना है, तो फिर आप वहाँ पर बिना किसी उद्देश्य के नहीं पहुँचेंगे, लेकिन आप अपना उद्देश्य बनाएँगे और आप लगातार उस उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए आप लगातार दौड़ते रहेंगे।
you will have to reach press on toward the
मैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से विनती करता हूँ कि आप विश्वास योग्यता के साथ अपने विश्वास की दौड़ को दौड़ने पाएँ, ताकि आप अपने उद्देश्य को जल्दी ही प्राप्त करने पाएँ।
to run reach your determined 10 verse
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, व्यवस्था विवरण दस अध्याय उसका चौदह पद कहता है, सुन स्वर्ग और सबसे ऊँचा स्वर्ग भी और पृथ्वी और जो कुछ उसमें है वो सब तेरे परमेश्वर यहोवा का ही है।
4 and the Highest heaven. Nehemiah chapter 9 verse
नहेम्याह नौ अध्याय उसके छह पद में लिखा है, तू ही अकेला यहोवा है, वरन सबसे ऊँचे स्वर्ग और सब गण और पृथ्वी और जो कुछ उसमें है और समुद्र और जो कुछ उसमें है सबों को तूने ही बनाया और सबों की रक्षा तू ही करता है और स्वर्ग की समस्त सेना तुझी को दण्डवत करती है।
made the heavens and all you and the heavenly created the heavens,
ये बाइबल का पद हमें बताता है कि पिता परमेश्वर ने ही स्वर्ग, पृथ्वी, समुद्र, सूर्य, चाँद, तारे और जो कुछ इन सब में है वो सब कुछ पिता परमेश्वर ने ही बनाया।
the sun, wind.
और ये पद हमें ये नहीं कहता कि स्वर्ग में केवल एक ही चीज़ है, लेकिन इसके बजाय ये पद हमें बताता है कि उन्होंने स्वर्गों के स्वर्ग बनाए
Heavens, the Heaven. In addition, Jeremiah chapter 10 verse
और स्वर्गों में सबसे ऊँचा स्वर्ग बनाया।
made
और यिर्मयाह दस अध्याय उसका बारह पद कहता है,
the world by his wisdom.
उसी ने पृथ्वी को अपने सामर्थ्य से बनाया, उसने जगत को अपनी बुद्धि से स्थिर किया और आकाश को अपनी प्रवीणता से तान दिया।
Stretched 4 says,
भजन संहिता उसका एक सौ अड़तालीस अध्याय उसका चार पद कहता है, हे सबसे ऊँचे आकाश और हे आकाश के ऊपर वाले जल।
many verses
बाइबल की सभी की सभी किताबें वो पवित्र आत्मा की अगुवाई के द्वारा लिखी गई हैं और बहुत से बाइबल पद कहते हैं कि केवल एक स्वर्ग नहीं है, लेकिन दो से ज़्यादा स्वर्ग हैं।
it is because
यह इसलिए है क्योंकि वास्तव में स्वर्गों के स्वर्ग हैं।
scientific theory that confirms according to academic magazine Scientific America
एक वैज्ञानिक थ्योरी भी है जो इस शब्द के समान है। एक अमेरिका की साइंटिफिक मैगजीन जो कि मई 2003 में प्रकाशित हुई, जो कि डॉक्टर मैक्स टेगमार्क ने लिखी थी, जो कि फिजिक्स के प्रोफेसर हैं।
3 Tegmark University of Pennsylvania more of
उन्होंने इस प्रकार से कहा कि बहुत से समानांतर ब्रह्मांड हैं।
universe
ये अनुच्छेद ये कोरिया के डेली न्यूज़पेपर में भी प्रकाशित हुआ, जिसमें उन्होंने बताया
theory prevailing in a science in the Joongang Daily.
कि वैज्ञानिकों के संसार ने भी सिद्ध किया है कि बहुत से समानांतर ब्रह्मांड है।
I will
मैं आपको संक्षिप्त तौर से इसके बारे में बताता हूँ।
part of 2003, many scientists their
मई 2003 में जब बहुत से वैज्ञानिक वो नासा पर अपना ध्यान केंद्रित कर रहे थे, यह इसलिए था यह इसीलिए था क्योंकि नासा ने अपनी विद्युत चुंबकीय जांच के परिणाम को घोषित किया था, जो कि उन्होंने ब्रह्मांड रेडियो दूरबीन से किया था, जिसके द्वारा उन्होंने इस पूरे ब्रह्मांड से उन तरंगों को प्राप्त किया था।
announced all the universe by the result but the conclusion was
जब उन्होंने जांच की तो उनको इस कम से कम इस पूरे ब्रह्मांड का साइज़ बताना चाहिए था, लेकिन उन्होंने अपने निष्कर्ष में कहा कि इस ब्रह्मांड का साइज़ वो असीमित है। आप इसके बारे में सोचें कि इस ब्रह्मांड का कोई भी अंत नहीं है, लेकिन इसकी कोई ना कोई सीमा होनी चाहिए, लेकिन अगला क्या है?
this is the
और उन्होंने कहा कि इस ब्रह्मांड से हटकर और भी बहुत से ब्रह्मांड हैं।
that a few more universes have
ये समानांतर ब्रह्मांड की धारणा है। उन्होंने लगातार कहा कि कुछ और ब्रह्मांड भी है जिनके अलग-अलग चरित्र हैं।
within one another universe.
Page 31 of the above
इस मैगजीन का इकतीसवां पद कहता है, जिसका मुख्य शीर्षक है समानांतर ब्रह्मांड।
titled Parallel. Not just a statement fiction.
उन्होंने इस प्रकार से कहा
Other universes application of
कि दूसरे भी ब्रह्मांड हैं जिनके ऊपर इन तरंगों का बहुत सा प्रभाव पड़ता है। इसे मनुष्य के ज्ञान के द्वारा समझना और इस शारीरिक संसार के ज्ञान के अनुसार इसको बताना ये बिल्कुल असंभव है, लेकिन ये जांच कहती है कि कुछ और ब्रह्मांड भी हैं जिनके अलग अलग चरित्र हैं, लेकिन जो समानांतर दिखते हैं।
similar.
और बाइबल में भी कहा गया है कि स्वर्गों के स्वर्ग हैं।
Brothers and sisters,
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, जो बाइबल में स्वर्गों शब्द का प्रयोग किया गया है वो हमारी आँखों से दिखने वाला ये आकाश नहीं है, लेकिन वो अदृश्य स्वर्ग भी है
the Bible included as the heavens include also the invisible heavens,
जो कि आत्मिक राज्य से संबंधित है।
the invisible in the realm that people the fourth dimensional wall.
अदृश्य स्वर्ग वो चौथे आयाम में है। बाइबल में जो स्वर्गो शब्द का प्रयोग किया गया है वो लोगों की समझ के लिए है जो कि तीसरे आयाम में है।
Word dimensional world to understand.
क्या कारण है कि बाइबल में इसे स्वर्ग का राज्य कहा गया है ताकि लोग इसे आसानी से समझ सकें?
Heaven is because understand it with their expression.
आप क्या सोचते हैं कि कितने स्वर्ग होंगे?
Heavens do you the heavens
स्वर्ग मुख्य तौर से चार अलग अलग भागों में विभाजित है।
first of them
सबसे पहले जिस स्वर्ग में हम रहते हैं ये शारीरिक संसार है।
physical world.
दूसरा, तीसरा और चौथा स्वर्ग वो आत्मिक राज्य से संबंधित है। दूसरा स्वर्ग
Second heaven is described
उसे हवा के रूप में बताया गया है। हवा का राज्य वो मध्य स्वर्ग है जो बाइबल में लिखा हुआ है।
in the Bible.
जिस तरीके से पहला थिस्सलुनीकियों चार अध्याय उसके सत्रह पद में कहा गया है, तब हम तो जीवित और बचे रहेंगे, उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएंगे कि हवा में प्रभु से मिले और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे।
Are alive with them the Lord. Of the
यहाँ पर हवा वो दूसरा स्वर्ग है।
kingdom of air was
वो स्थान जहाँ पर यहाँ हवा शब्द का प्रयोग किया गया है वो वास्तव में दूसरे स्वर्ग में है, जहाँ पर उद्धार पाई हुई आत्माएं, जहाँ पर हमारे प्रभु के साथ वहाँ पर विवाह भोज होगा।
saved
हवा के राज्य के बारे में इफिसियों दो अध्याय उसके दो पद में भी लिखा हुआ है, जिनमें तुम पहले इस संसार की रीति पर और आकाश के अधिकार के हाकिम अर्थात उस आत्मा के अनुसार चलते थे जो अब भी आज्ञा न मानने वालों में कार्य करता है।
walked according to the course of the air.
यहाँ पर आकाश का अधिकारी तो शत्रु शैतान है जो कि अंधकार के राज्य से संबंधित है।
Second heaven.
इसीलिए आपके समझ के लिए दूसरे स्वर्ग के राज्य में ज्योति का संसार होगा और वहाँ पर अंधकार का संसार भी है।
Belongs to the world of
अदन की वाटिका जहाँ पर आदम और हवा पाप करने से पहले रहते थे, वो ज्योति के संसार से संबंधित है और ये दूसरे स्वर्ग में है।
so most to understand Eden was over.
ऐसे बहुत से विश्वासी हैं जो इस तरीके से समझते हैं कि अदन की वाटिका वो इस पृथ्वी पर थी, लेकिन सच बात यह है कि पिता परमेश्वर ने अदन की वाटिका को दूसरे स्वर्ग में रखा और वो अभी भी वहीं पर है जिस तरीके से वो पहले वहाँ थी।
Is that second heaven included saved
मैं आपको बाद में उत्पत्ति के संदेशों में इसके बारे में गहराई से बताऊँगा।
Were countless
आदम और हवा वो अदन की वाटिका में फले फूले और उन्होंने वहाँ पर बहुत से बच्चों को जन्म दिया, क्योंकि केवल आदम और हवा ने ही पाप किया था और केवल उनको ही वहाँ से बाहर निकाला गया था और उनके बहुत से संतान वो अभी भी अदन की वाटिका में है और अभी भी अदन की वाटिका में भले और बुरे ज्ञान का वृक्ष है।
were driven countless people life. Adam was driven out.
जब तक आदम वहाँ से बाहर नहीं निकाला गया था, उससे पहले आदम ने वहाँ पर परमेश्वर के द्वारा दिए गए अधिकार के द्वारा वहाँ पर राज्य किया। उत्पत्ति तीन अध्याय उसके चौबीस पद में कहा गया है, इसीलिए आदम को उसने निकाल दिया और जीवन के वृक्ष के मार्ग का पहरा देने के लिए अदन की वाटिका के पूर्व की ओर करूबों को और चारों ओर घूमने वाली ज्वाला में तलवारों को भी नियुक्त कर दिया।
And at the east of elected to the Bible certainly is kept by God.
Bible हमें साफ तौर से बताती है कि अदन की वाटिका अभी भी वहीं है और परमेश्वर ने इसे सुरक्षा दी है, क्योंकि लोग अपने विचारों का प्रयोग करते हैं, इसलिए वो दूसरे और तीसरे स्वर के राज्य के बारे में नहीं सोच सकते।
The garden there.
वो सोचते हैं कि अदन की वाटिका इस धरती पर पूर्व की ओर होगी।
There are still people who are
बहुत से लोग वो इस तरीके से सोचते हैं, यहाँ तक कि विश्वासी भी वो इस तरीके से सोचते हैं कि अदन की वाटिका वो इस पृथ्वी पर है, लेकिन अदन की वाटिका वो दूसरे स्वर्ग में है।
think, but it is
आप इसके बारे में सोचिए कि पिता परमेश्वर ने अदन की वाटिका को बनाया।
God made He made it
परमेश्वर ने इसे बनाया और वहाँ पर आदम और हवा को रखा ताकि वो फले फूले और वो इस पूरी पृथ्वी पर भर जाएँ और इस पृथ्वी को अपने वश में कर ले। वो वहाँ पर नहीं मरे, वो जीवित प्राणी थे और वो लगातार वहाँ पर संतानों को जन्म देते जाते, तो वो इतने सारे लोग वो इस पृथ्वी पर कहाँ रहते?
on this earth. Before they ate
और उन्होंने भले और बुरे ज्ञान के वृक्ष फल को खाने से पहले उन्होंने वहाँ पर बहुत से संतानों को जन्म दिया और यह संतानें भी वहाँ पर लगातार बहुत से संतानों को जन्म देती।
and they of the garden.
यहाँ तक कि आदम और हवा को उस वाटिका से निकाल दिया गया था, तो फिर इतनी सारी संतानें वो वहाँ पर कैसे रहती? ये मनुष्य की सीमाएँ हैं, इसलिए हम देख सकते हैं कि अदन की वाटिका वो इस पृथ्वी पर नहीं है, वो दूसरे स्वर के राज्य में है।
When I explained this,
दूसरे कई देशों में भी मैंने बहुत बार अदन की वाटिका के बारे में बताया, जहाँ पर लगभग सात आठ हज़ार पास्टर शामिल थे। जब उन्होंने पहली बार इन बातों को सुना तो बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित थे और वो मेरे लिए धन्यवादी थे कि उन्होंने पहली बार इन सभी बातों को जाना और उन्होंने उन बातों को समझा जो वो पहले नहीं समझते थे। अब तक उन्होंने कभी भी इसके बारे में कोई प्रश्न नहीं किया। इसीलिए पिता परमेश्वर ने वहाँ पर करूबों को रखा और ज्वाला में तलवारों को रखा उस पेड़ की देखरेख करने के लिए।
Sword there,
परमेश्वर ने वहाँ पर करूबों और उन ज्वालामय तलवारों को रखा उस वृक्ष को सुरक्षा देने के लिए, उन दुष्ट आत्माओं से भी सुरक्षा देने के लिए जो कि दूसरे स्वर्ग के राज्य में ही है।
the second heaven. This way,
और ये बातें दिखाती है कि पिता परमेश्वर ने अदन की वाटिका को अभी तक सुरक्षा दी है।
in the second spaces are
इस तरीके से ज्योति का संसार और अंधकार का संसार वो दोनों दूसरे स्वर्ग के राज्य में ही है और वो वहाँ पर बिल्कुल अलग किए गए हैं।
the works of God recorded
हमने पिछले बहुत से सालों से पिता परमेश्वर के ऐसे बहुत से सामर्थ्य कार्यों को देखा है जो बाइबल में लिखे हुए हैं।
very much.
इसीलिए जब आपने उन सभी बातों का अनुभव किया तो फिर आपका विश्वास बढ़ने लगा।
Branch churches all around the world.
इसलिए अब हमारे पास इस पूरे संसार भर में मानवीन की ग्यारह हजार शाखा कलीसियाएँ हैं।
Things
आपने ऐसी बहुत सी चीज़ों को देखा जो बाइबल में है, लेकिन ऐसे बहुत से कम चीज़ें होंगी जिनका आपने अभी तक अनुभव नहीं किया है।
experienced just touched healed of bleeding that she had had for
जिस तरीके से उस स्त्री ने उसने यीशु के कपड़े के केवल एक कोने को ही छुआ और उसने चंगाई प्राप्त की, और आपने यहाँ पर भी अपने समय और दूरी को मिटाते हुए उन प्रार्थनाओं को ग्रहण किया, यहाँ तक कि आपने तारों के चलने का भी अनुभव किया और तीन गडरिये जिन्होंने तारों का अनुसरण किया था, आपने भी इन सभी चीज़ों का यहाँ पर देखा है।
healing was you have sweet by your prayer
जिस तरीके से जब मूसा ने प्रार्थना की तो खारा पानी मीठे में बदल गया था, तो जब मैंने भी यहाँ से प्रार्थना की थी तो वो खारा समुद्र का पानी वो मीठे समुद्र के पानी में बदल गया।
sweet water
अब जब आप इसे पीते हैं तो आप अपनी बीमारियों से चंगी हो जाते हैं।
and laid them.
और इससे बढ़कर जिस तरीके से लोग अंगोछों को प्रेरित पौलुस से छूकर ले जाते थे और जब उसके बाद वो उसे प्रार्थना करते थे तो दूसरा आत्माएँ भी निकल जाती थी।
There are many
और आपने यहाँ पर भी देखा है कि हमने उस पूरे संसार भर में उस सामर्थ्य रुमाल के साथ बहुत सी सभाएँ की हैं और बहुत से लोगों ने चंगाई प्राप्त की।
so many
हमने बार बार ऐसी चीज़ों को देखा है और सुना है कि यहाँ तक कि कैंसर भी और अंधे लोगों ने भी देखना शुरू किया और बहरे लोगों ने भी सुनना शुरू किया।
there are some things
लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें हैं जिनका आपने अनुभव नहीं किया, लेकिन आप 2017 में उन चीज़ों का अनुभव करेंगे।
what kind of a third heaven
मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, अगला तीसरा स्वर्ग का राज्य वो किस प्रकार का होगा?
Paul said in second
तीसरे स्वर्ग के राज्य में घर वो स्वर्ग के राज्य के घर होंगे।
know a man in Christ who for
जिस तरीके से प्रेरित पौलुस ने दूसरा कुरिन्थियों बारह अध्याय उसके दो से चार पद में कहा है, मैं मसीह में एक मनुष्य को जानता हूँ, चौदह वर्ष हुए कि ना जाने दे सहित ना जाने दे रहित, परमेश्वर जानता है ऐसा मनुष्य तीसरे स्वर्ग तक उठा लिया गया।
I know such a man but there a man
मैं ऐसे मनुष्य को जानता हूँ, ना जाने दे सहित ना जाने दे रहित, परमेश्वर ही जानता है कि स्वर्गलोक पर उठा लिया गया और ऐसी बातें सुनी जो कहने की नहीं और जिनका मुंह में लाना मनुष्य को उचित नहीं।
expressed is not permitted to speak.
He just saw paradise.
उसने केवल स्वर्गलोक को देखा था।
He were to explain it.
अगर वो इसके बारे में बताता तो लोग फिर इस बात पर विश्वास नहीं करते, इसलिए उसने इस बातों को नहीं बताया।
That's why he about these things. Why does this church
लेकिन इस कलीसिया में इसके बारे में बताया गया है और स्वर्ग और नरक की किताब भी प्रकाशित हुई है, तो फिर पिता परमेश्वर ने क्यों इन सभी गहराइयों को हमें बताया है?
and so much of science and
आज बहुत से विज्ञान का विकास हो चुका है और बहुत सा हमें विज्ञान का ज्ञान है, तो फिर भी इस पूरे संसार भर में पाप बढ़ रहा है और लोग सृष्टिकर्ता परमेश्वर पर विश्वास नहीं करते, जो यहाँ तक कि आज भी कार्य कर रहे हैं।
all of the world not believe
उनका ज्ञान और उनका विज्ञान वो सबसे पहले उन चीज़ों का प्रयोग करते हैं।
people around the world
इसीलिए 6.5 लाख बिलियन लोग वो इस पूरे संसार भर में हैं और उनमें से भले लोगों की स्वर्ग और अगुवाई करने के लिए हमें इन सभी चीज़ों को जानने की ज़रूरत है।
heavenly kingdom
हमें उनको ये सभी चीज़ें दिखानी है ताकि वो इन सभी चीज़ों को देख सके और वो बाइबल की इन चीज़ों पर विश्वास कर सके, वरना उनके लिए उद्धार पाना वो बहुत ज़्यादा मुश्किल होगा और स्वर्ग के राज्य में जाना उनके लिए मुश्किल होगा।
see firsthand salvation. Why God is working so
इसीलिए पिता परमेश्वर वो बहुत आयत से इस कलीसिया में कार्य कर रहे हैं।
Paul was taken up into the third heaven.
प्रेरित पौलुस वो तीसरे स्वर्ग के राज्य में उठा लिया गया और उसने वहाँ पर सुंदर स्वर्गलोक का राज्य देखा।
The kingdom. The revelation of
प्रकाशित वाक्य के 21 अध्याय में प्रेरित यूहन्ना ने यरूशलेम के बारे में बताया है।
detail about
इन बाइबल के दो पदों के अनुसार हम देख सकते हैं कि वहाँ पर एक स्वर्ग का राज्य नहीं, बल्कि वहाँ पर बहुत से स्वर्ग के राज्य हैं।
two verses. The third heaven, kingdom of heaven. Regarding paradise, it was the place
स्वर्ग लोक से संबंधित ये स्थान है जिसे हम स्वर्ग में प्रतीक्षा स्थल कहते हैं।
for heaven.
प्रेरित पौलुस ने सबसे पहले उसने स्वर्गलोक के बाहरी परिसर को देखा।
Level of faith will
वो जो विश्वास के पहले स्तर पर है वो स्वर्गलोक में जाएंगे श्वेत सिंहासन के बाद, और वो जो विश्वास के पहले स्तर पर है वो एक ऐसा विश्वास का स्तर है जहाँ पर वो केवल बस उद्धार को पाते हैं।
those at the first level of faith have reached salvation. They have not the Lord
उन्होंने प्रभु के लिए कोई भी कार्य नहीं किया, उन्होंने केवल प्रभु यीशु मसीह को अपना उद्धारकर्ता ग्रहण किया, इसलिए उनका स्वर्गीय स्थान वो केवल स्वर्गलोक ही होगा।
their Savior. Paradise. To the robber who barely gained salvation was also
ये स्वर्गीय घर उससे भी संबंधित है जो यीशु के क्रूस के साथ दूसरे क्रूस पर था।
2 to 4
लूका तेईस अध्याय उसके बयालीस से तैंतालीस पद में कहा गया है,
saying, Jesus, remember me.
तब उसने कहा, हे यीशु, जब तू अपने राज्य में आए तो तू मेरी सुधि लेना।
Today,
उसने उससे कहा, मैं तुझसे सच सच कहता हूँ कि आज ही तू मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा।
the heavenly dwelling place directly higher than the first kingdom of heaven.
स्वर्ग में रहने के स्थान वो स्वर्गलोक से ऊपर भी हैं।
The second level of faith
जिस तरीके से पहले स्वर्ग का राज्य है, जिनके पास दूसरे स्तर का विश्वास है वो वहाँ पर जाएंगे, और इससे ऊपर दूसरा स्वर्ग का राज्य भी है, जिनके पास तीसरे स्तर का विश्वास है वो वहाँ पर जाएंगे।
those at the third level he went in where people who were saved
और प्रभु क्रूस पर मरे और वो फिर ऊपरी कब्र में गए, जहाँ पर उद्धार पाई हुई आत्माएँ जाती हैं।
today you
लेकिन उन्होंने उस अपराधी से कहा कि तू आज ही मेरे साथ स्वर्गलोक में होगा।
then why did he say
तो इसका मतलब है कि वो स्वर्गलोक में गए।
the criminal would
तो फिर यहाँ पर स्वर्गलोक क्यों कहा गया?
received
उसने कहा कि वो अपराधी वो स्वर्गलोक में जाएगा, जहाँ पर वो लोग जाते हैं जिन्होंने शर्मनाक उद्धार पाया है।
that is the man including the paradise
और हमारे प्रभु वो इन सभी स्वर्गीय राज्यों के मालिक हैं, यहाँ तक कि स्वर्गलोक के भी। स्वर्गलोक पहला स्वर्ग का राज्य, दूसरा स्वर्ग का राज्य, तीसरा स्वर्ग का राज्य और नया यरूशलेम। यहाँ पर कहने का मतलब है कि वो हमारे प्रभु के साथ वहाँ पर जाएगा। अनंत स्वर्ग का राज्य, वो जिन्होंने हर एक प्रकार की बुराइयों को दूर किया है और जो पवित्र बने हैं और जो चौथे स्तर के विश्वास में है, वो तीसरे स्वर्ग में जाएँगे। और जो विश्वास के पाँचवें स्तर में है और जो संपूर्ण आत्मा में आए हैं, वो लोग यरूशलेम में जाएँगे।
kingdom
और तीसरे स्वर्ग का राज्य वो यरूशलेम के नीचे है।
the paradise.
और फिर तीसरे स्वर्ग के नीचे दूसरा स्वर्ग और दूसरे स्वर्ग के नीचे पहला स्वर्ग और उसे नीचे स्वर्गलोक है।
Physical
लेकिन आपको शारीरिक बिल्डिंग की तरह इस स्वर्ग के राज्य को समझने की आवश्यकता नहीं है।
from that of this world.
ऊंचाई की धारणा ये बिल्कुल स्वर्ग के राज्य में बिल्कुल इस संसार से अलग है।
Heaven,
अब मैं आपको स्वर्ग के राज्य की बनावटों के बारे में बताऊंगा।
From
अगर हम एक पहाड़ की तरह एक त्रिकोणीय त्रिभुज की तुलना करें तो नया यरूशलेम वो इस त्रिभुज की सबसे ऊंची चोटी पर है और तीसरा, दूसरा और पहला स्वर्ग का राज्य वो बीच में है और स्वर्गलोक वो बिल्कुल इस पहाड़ के निचले स्तर पर है।
first kingdoms is a which is a mountain that all the heavenly dwelling
इस पहाड़ के त्रिभुज के रूप में आपको समझना चाहिए कि स्वर्ग में सभी के सभी स्थान वो इस तरीके से इस त्रिभुज की तरह है।
is just a length. It is not the width
ये आपकी बेहतर समझ के लिए, लेकिन वास्तव में ऐसा नहीं है।
of the universe in the physical world.
स्वर्गलोक की चौड़ाई वो इस संसारिक ब्रह्मांड से भी ज़्यादा बड़ी है।
Very different from the physical space.
आत्मिक राज्य वो बिल्कुल इस सांसारिक संसार से अलग है।
Kingdoms are tell you that all
आपकी बेहतर समझ के लिए स्वर्ग के राज्य की बनावट के लिए मैं आपको बताऊंगा कि सभी के सभी स्वर्ग के राज्य वो क्षैतिज अवस्था में है,
but each of them in this earth only horizontal, but in heaven there are both
लेकिन उन सभी की एक लंबाई है। इस पृथ्वी पर सभी की सभी चीज़ें केवल क्षैतिज रूप में है, लेकिन स्वर्ग में वो वहाँ पर क्षैतिज और लंब रूप में भी होंगी।
during the
अगली बार से मैं आपको अलग-अलग स्थानों के बारे में बताऊंगा अगले बहुत से संदेशों में।
today we have the structure of the heavenly kingdom.
आज मैं आपको केवल स्वर्गलोक की बनावट के बारे में बताऊंगा। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, तो फिर चौथा स्वर्ग का राज्य वो किस तरीके का होगा? चौथा स्वर्ग वो स्थान है जहाँ पर इस समय की शुरुआत से पहले हमारे पिता परमेश्वर अकेले वहाँ पर रहते थे, लेकिन समय का बहाव वो पहले, दूसरे और तीसरे स्वर्ग के राज्य में वो बिल्कुल अलग है।
Second, in the fourth heaven there is no God can turn himself
लेकिन चौथे स्वर्ग के राज्य में समय की कोई भी सीमा नहीं है। हमारे पिता परमेश्वर वो अपने आप से किसी भी ठोस पदार्थ को द्रव में और द्रव पदार्थ को गैस में वो बदल सकते हैं जिस तरीके से वो चाहते हैं।
as God anything
इसलिए वहाँ पर समय की कोई भी सीमा नहीं है। जिस तरीके से पिता परमेश्वर अगर अपने हृदय में कुछ भी रखें तो वो सब कुछ हो सकता है।
ये वो स्थान है जहाँ पर पिता परमेश्वर वो इस सृष्टि की शुरुआत से ही वहाँ पर रहते थे।
Only God the triune person
केवल त्रिएक परमेश्वर ही वो ही केवल उस स्थान पर जा सकते हैं।
that of the Spirit cannot enter there
यहाँ तक कि संपूर्ण आत्मा का जन वो पिता परमेश्वर की अनुमति के बिना और बिना पिता परमेश्वर के कार्यों के वो वहाँ पर नहीं जा सकता।
of God. Do not
अगर कोई वहाँ पर बिना पिता परमेश्वर की अनुमति के वहाँ पर जाता है तो वो तितर बितर हो जाएगा और वो वहाँ पर ख़त्म हो जाएगा।
go into
यहाँ तक कि कोई उस स्थान के आसपास भी नहीं जा सकता। प्रिय भाइयों और बहनों, मैंने आपको पहले, दूसरे, तीसरे और चौथे स्वर के बारे में बताया।
here I ask the first heaven is under the third.
अब मैं आपसे चाहता हूँ कि आप किसी भी स्वर के राज्य के बारे में गलत ना समझें।
Define
पहला स्वर्ग वो दूसरे स्वर के नीचे है और दूसरा स्वर्ग वो तीसरे स्वर के नीचे है।
the first heaven, but not at all.
शारीरिक धारणा के अनुसार आप इस तरीके से सोच सकते हैं कि दूसरा स्वर का राज्य वो पहले स्वर के अंतिम में होगा।
Seem to be separated.
शारीरिक स्वर्ग और आत्मिक स्वर्ग वो इस तरीके से नहीं विभाजित किए गए, लेकिन दो स्वर्ग के राज्य वो इस तरीके से विभाजित किए गए हैं कि उन्होंने एक दूसरे को ढक रखा है।
There are gates to
इस तरीके से वो दोनों इस तरीके से जुड़े हुए हैं। दो दीवारों के बीच में वहाँ पर एक गेट है जहाँ से लोग आ सकते हैं और वहाँ से जा सकते हैं इस गेट के द्वारा।
is linking. There are heaven and also
वहाँ पर अलग अलग गेट हैं दूसरे स्वर के राज्य में जाने के लिए, तीसरे स्वर के राज्य में जाने के लिए और चौथे स्वर के राज्य में जाने के लिए।
actually there to be any gate
वास्तव में तो इसका कोई कारण नहीं है कि वहाँ पर किन्हीं भी दो राज्यों के बीच में गेट हो, लेकिन ऐसा वहाँ पर है और इसके पीछे वहाँ पर कुछ ना कुछ कारण है।
first heaven and good meeting.
इसके बारे में मैं आपको बाद में बताऊंगा।
Through these gates, Stephen, who was recorded in the Acts of the Apostles,
प्रेरितों के काम सात अध्याय उसके पचपन से छप्पन पद में कहा गया है, परंतु उसने पवित्र आत्मा से परिपूर्ण होकर स्वर्ग की ओर देखा और परमेश्वर की महिमा को और यीशु को परमेश्वर की दाहिनी ओर खड़ा देखकर कहा, देखो मैं स्वर्ग को खुला हुआ और मनुष्य के पुत्र को परमेश्वर के दाहिनी ओर खड़ा हुआ देखता हूँ।
confessed in Acts intently standing at the right hand opened opened up, which is the third heaven, was opened, and the Son of Man standing at the right hand of God. In addition, through the heaven,
और इससे बढ़कर उसी तीसरे स्वर के गेट के द्वारा होकर हनोक और एलिय्याह वो जीवित स्वर्ग में उठा लिए गए थे।
alive. Jesus was taken up into the air.
हमारे प्रभु जब वो पुनरुत्थानित हुए और जब वो हवा में गए और जब वो स्वर्ग के राज्य में वो इन्हीं द्वारों से होकर गुजरे।
Second heaven. We saw the third heaven
अगर पहला स्वर्ग वो दूसरे के नीचे है और दूसरा स्वर्ग का राज्य वो तीसरे स्वर्ग के नीचे है,
Elijah not yet have been able to fly
हमारे प्रभु एलिय्याह हनोक वो इन द्वारों से होकर नहीं गुजरे।
feet of light, even the halfway of the first heaven. They might
वो यहाँ तक कि आधे रास्ते में भी नहीं गए पहले स्वर्ग के राज्य में।
even now. Then when will our Lord
वो बहुत से विशाल ब्रह्मांड में इस तरीके से गए, तो फिर हमारे प्रभु वो किस तरीके से दोबारा आएंगे ताकि वो हमें दोबारा से वापस अपने घर ले जाएं।
the week?
यूहन्ना बीस अध्याय उसका सत्रह पद हमें बताता है,
The risen Lord revealed himself.
To Mary Magdalene and said,
जब वो पुनरुत्थानित हुए और जब वो मरियम मगदलीनी के सामने प्रकट हुए तो उसने कहा, यीशु ने उसे कहा, मुझे मत छू, क्योंकि मैं अब तक पिता के पास नहीं गया, परंतु मेरे भाइयों के पास जाकर उनसे कह दें कि मैं अपने पिता और तुम्हारे पिता परमेश्वर के पास ऊपर जाता हूँ।
Yet ascended to the Father, namely his Father. He fulfilled all
उन्होंने अपने सभी कार्यों को पूरा किया, वो क्रूसित हुए और फिर वो ऊपरी कब्र में गए और वो तीसरे दिन दोबारा से जी उठे।
and went to the upper grave and right after he resurrected,
और जब वो दोबारा से जी उठे तो मरियम मगदलीनी वो कब्र के पास गई और उसके पास इत्र था
came to the and she saw the resurrected Lord.
और उसने पुनरुत्थानित प्रभु को सबसे पहले देखा।
How happy she was.
वो कितनी ज़्यादा खुश होगी वो प्रभु को देखते हुए।
Touch him.
निश्चित तौर से वो प्रभु को छूना चाहती थी, लेकिन प्रभु ने कहा कि वो उसे ना छुए, क्योंकि वो अभी तक पिता के पास नहीं गए थे।
Told her not to touch him. The Father yet. See the Father first.
क्योंकि वो अभी तक पिता के पास नहीं गए थे।
He told her not
ये एक अच्छा शिष्टाचार है कि वो पहले पिता को देखें, इसलिए प्रभु ने कहा कि वो उसे ना छुए, लेकिन अपने भाइयों को जाकर कह दे कि मैं अपने पिता के पास जाता हूँ और मैं अपने और तुम्हारे पिता के पास जाता हूँ, अपने परमेश्वर और तुम्हारे परमेश्वर के पास जाता हूँ।
but said, I ascend Father. It's Father prior to
और कुछ भी कार्य करने से पहले वो पिता को देखे।
verse 19 chapter 20 says about the resurrection
यूहन्ना बीस अध्याय उसका उन्नीस पद में कहा गया है,
the first day of the week. And when
उसी दिन जो सप्ताह का पहला दिन था, संध्या के समय जब वहाँ के द्वार जहाँ पर चेले थे यहूदियों के डर के मारे बंधे, तब यीशु आया और बीच में खड़े होकर कहा, तुम्हें शांति मिले।
door disciples they they locked the doors and were in the
वहाँ पर वो प्रेरित डर रहे थे, अगर वो पकड़े जाते तो उनको मार दिया जाता, इसलिए उन्होंने वहाँ पर अपने आप को बंद कर रखा था।
stood in their midst and said to them, Peace be with you. Jesus
यीशु उनके पास आया और उनके सामने खड़ा हुआ और यीशु ने उनसे कहा कि तुम्हें शांति मिले, और यीशु ने कोई भी दरवाज़ा नहीं खटखटाया।
appeared
यीशु उनके सामने उस कमरे के बीच में प्रकट हुआ।
thus
वो वहाँ पर उस कमरे में चला नहीं, लेकिन उनके सामने प्रकट हुआ और उनसे कहा कि तुम्हें शांति मिले।
in a very
जब हमारे प्रभु स्वर्ग में गए और उन्होंने परमेश्वर को देखा, तो जब वो इस पृथ्वी पर थोड़े समय के लिए आए,
through the gates linking the physical world to the spiritual realm, they can
उन द्वारों के बीच जो इस शारीरिक संसार और आत्मिक संसार को जोड़ते हैं, उनके द्वारा होकर वो दूसरे स्वर के राज्य में, तीसरे स्वर के राज्य में और वो यरूशलेम वो तुरंत ही जा सकते हैं।
come back down. Father God has revealed the gates for the spiritual realm to us.
हमारे पिता परमेश्वर ने उन आत्मिक द्वारों के बारे में हमें बताया है जो कि इस बातों का ठोस प्रमाण है।
Evidence. A cloudless clouds suddenly
जब आसमान में कोई भी बादल नहीं होता, तब बहुत से बादल वो अचानक से आ जाते हैं और बहुत से बादल वो अचानक से हट जाते हैं। जिस तरीके से चक्रवात आता है, इतनी जल्दी से सभी कार्य होते हैं। पिता परमेश्वर ने ये सभी दृश्य हमें बहुत बार दिखाए हैं।
in the spiritual Space, you can see
बादल जो पिता परमेश्वर ने हमें दिखा है उस आत्मिक क्षेत्र में, हम इसे टीवी स्क्रीन पर देख सकते हैं।
so many clouds appear,
आप इसे देखें, बहुत से बादल वो बिल्कुल साफ आसमान में अचानक से दिखाई दिए और अचानक से वो बादल वहाँ से हट गए।
disappear. Of those clouds are very clear,
आप इन बादलों के रंगों को देखें, ये बिल्कुल साफ है,
ordinary clouds. You can see that so many
ये दूसरे बादलों से बिल्कुल साफ है।
and they
आप देख सकते हैं कि बहुत से बादल वो अचानक से आए और वो दोबारा से चले गए।
you have so many times actually.
आपने उन्हें देखा है, आपने उन्हें वास्तव में बहुत बार ऐसा देखा है। वो बादल जो पिता परमेश्वर ने हमें दिखाए उस आत्मिक क्षेत्र में,
The clouds that God has showed us
और वो द्वार जो शारीरिक संसार और जो आत्मिक संसार से जुड़े हैं, जब वो खुलते हैं तो फिर हम इन बादलों को देख सकते हैं।
out on
बादल उस आत्मिक क्षेत्र से आते हैं। बाइबल में हम बहुत से पदों में से देख सकते हैं।
from the
जब पिता परमेश्वर मूसा के द्वारा इस्राएलियों की अगुवाई कर रहे थे तो पिता परमेश्वर ने उन्हें बादलों का खंभा दिया।
God was leading appeared in the
निर्गमन चौंतीस अध्याय उसके पांच पद में कहा गया है, तब यहोवा ने बादल में उतरकर उसके संग वहाँ पर खड़ा होकर यहोवा नाम का प्रचार किया। दूसरा राजा दो अध्याय उसके ग्यारह पद में कहा गया है, वे चलते चलते बातें कर रहे थे कि अचानक एक अग्निमय रथ और अग्निमय घोड़ों ने उनको अलग अलग कर दिया और एलिय्याह बवंडर में होकर वो स्वर्ग पर चढ़ गया।
met by Heaven.
दानिय्येल सात अध्याय तेरह पद में कहा गया है, मैंने रात में स्वप्न में देखा कि मनुष्य का सा कोई वो बादलों से आ रहा था।
It says to a mountain and discussed with Elijah and
जब यीशु बादलों पर आया, एलिय्याह और मूसा से बातचीत करने के लिए मत्ती सत्रह अध्याय पाँच पद में कहा गया है, और देखो मूसा और एलिय्याह उसके साथ बातें करते हुए उन्हें दिखाई दिए।
Matthew chapter 7 out of the sky
मत्ती सत्रह अध्याय उसके पाँच पद में लिखा है, वो बोल ही रहा था कि बहुत से बादलों ने उन्हें छा लिया और बादलों में से यह शब्द निकला कि ये मेरा प्रिय पुत्र है।
are very and this is my beloved
उस बादल में से यह शब्द निकला कि यह मेरा प्रिय पुत्र है जिससे मैं प्रसन्न हूँ, तुम इसकी सुनो।
listen to him.
प्रेरितों के काम एक अध्याय उसका नौ पद कहता है, यह कहकर वह उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बादल ने उन्हें उनकी आंखों से छिपा लिया।
And after it was lifted up, the cloud received him out of their sight. Why does cloud have to appear?
क्यों वहां पर बादल दिखाई दिए? अगर ऐसा नहीं होता तो बहुत से लोग वो इसके बारे में गलत समझते।
Misunderstand.
वो प्रभु के स्वर्गारोहण को देखते और जब उनका स्वर्गारोहण हुआ तो फिर उसे कहाँ जाना था?
And as oxygen,
वहाँ पर ऑक्सीजन की कमी थी। जिस तरीके से आप ऊंचे स्थान पर जाते तो ऑक्सीजन की कमी होती है।
very difficult to breathe.
जिस तरीके से चार हज़ार मीटर ऊपर वहाँ पर सांस लेना बहुत मुश्किल है। वो दस हज़ार, पच्चीस हज़ार मीटर जा सकते हैं।
Also, if you fly
अगर आप वहाँ पर जाएं तो वहाँ पर बहुत ज़्यादा ठंड है। जब आप हवाई जहाज़ से जाते हैं तो बाहर का तापमान वो माइनस सत्रह डिग्री सेल्सियस होता है।
70 When we come down to
जब हम और ज़्यादा ऊंचाई पर जाते हैं
60, 50 or
तो वहाँ पर माइनस पचास, माइनस चालीस degree हो सकता है।
find that the high goes down as low as
जब हवाई जहाज़ वो ऊँचे पहाड़ों पर जाता है तो वहाँ पर माइनस सत्तर डिग्री भी हो सकता है।
while
इसलिए प्रभु वो लगातार आकाश में ऊपर जा रहे थे जहाँ पर कोई भी ऑक्सीजन नहीं है।
he actually went into heavenly kingdom
वास्तव में वो स्वर्ग के राज्य में गए उन दरवाजों के द्वारा।
by the walling clouds.
आत्मिक क्षेत्र में उनको बादलों के द्वारा ढक लिया गया। प्रेरितों के काम एक अध्याय उसका ग्यारह पद कहता है,
Says,
यीशु जो तुम्हारे पास से स्वर्ग पर उठा लिया गया है, जिस रीति से तुमने उसे स्वर्ग में जाते हुए देखा है, उसी रीति से वह फिर आएगा।
will come him going
पहला थिस्सलुनीकियों चार अध्याय उसका सत्रह पद कहता है, तब हम जो जीवित और बचे रहेंगे उनके साथ बादलों पर उठा लिए जाएँगे कि हवा में प्रभु से मिले।
clouds to this means we will go
और इस रीति से हम सदा प्रभु के साथ रहेंगे। हम दूसरे स्वर्ग के राज्य में प्रभु से हवा में मिलेंगे, हम वहाँ पर जाएँगे और फिर हमेशा हम प्रभु के साथ वहाँ पर रहेंगे।
and so
जब हमारे प्रभु दोबारा से आएँगे तो फिर वो लोग जो जीवित है वो उनसे मिलेंगे और वो बादलों पर उठा लिए जाएँगे।
and enter
जिस तरीके से प्रभु का स्वर्गारोहण हुआ था और उसके बाद फिर हम विवाह भोज में जाएँगे जो कि दूसरे राज्य से संबंधित है।
Our God has many times showed the cloud
हमारे पिता परमेश्वर ने बहुत बार हमें उन बादलों को दिखाया है जो उन आत्मिक क्षेत्र के दरवाजों से होकर आते हैं।
wedding banquet place
विवाह भोज के बारे में मैं आपको अगले संदेशों में विस्तार से बताऊँगा।
wondered how the
यहाँ तक कि अगर आपने स्वर्ग की किताब को पढ़ा है तो आप आश्चर्यचकित होते हैं कि किस तरीके से विवाह भोज होगा, क्योंकि ये उन किताबों में ज़्यादा गहराई से नहीं लिखा है। मैं आपको अगले सप्ताह इसके बारे में बताऊंगा। ये एक अनुच्छेद से है जो पिछले सप्ताह में प्रकाशित हुआ था, जब चार कोरियन व्यक्ति वो जो कैंसर के द्वारा मर गए थे।
one out of verse headline says one
मैंने उस अनुच्छेद को नहीं पढ़ा है, लेकिन मैंने उनकी मुख्य लाइनों को पढ़ा है कि जब चार कोरियन लोगों कैंसर के मारे मर गए जिनको कैंसर था।
there are so many cancer patients today.
वहाँ पर आजकल के दिनों में बहुत से कैंसर के मरीज़ हैं। क्या आपको कोई ऐसा व्यक्ति याद है जिसको कैंसर हुआ हो?
Most of you are healed.
आप में से बहुत से वो इस कलीसिया में कैंसर के रोग से चंगे हो गए, लेकिन ऐसे बहुत से कम मामले हैं जिनको चंगाई नहीं मिली होगी, क्योंकि आप पिता परमेश्वर के विरोध में बहुत ज़्यादा खड़े हैं उन मामलों को छोड़कर, यहाँ तक कि अंतिम स्तर का कैंसर जो कि शरीर के दूसरे भागों में भी फैल गया था वो भी चंगा हो गया।
It's because it is spread are healed. Countries
यहाँ तक कि समय और दूरी को मिटाते हुए दूसरे देशों में भी लोग वो कैंसर से चंगे हुए हैं।
is very where you have cancer or lung tuberculosis
लेकिन जब आपको कैंसर है या फिर जब आपको फेफड़ों की टीबी है तो फिर आपने बहुत से ऐसे शरीर के कार्य किए हैं जो मृत्यु को लेकर आते हैं।
your flesh, you get cancer, although you didn't commit any sin.
Of that kind, but it's when your
कुछ मामलों में कुछ व्यक्तियों को कैंसर हुआ, यहाँ तक कि उन्होंने इतने बड़े पाप नहीं किए या फिर पति, पत्नी, बच्चे, उनमें से कोई ना कोई वो पिता परमेश्वर के विरोध में खड़े हुए, इसलिए उनको ऐसा हुआ।
they are under your direct influence.
वो सीधे तौर से इन सभी चीज़ों से प्रभावित हुए। अगर आपके बच्चे, पत्नी या पति, अगर वो पिता परमेश्वर के विरोध में बहुत ज़्यादा खड़े होते हैं तो आप उनके साथ जुड़े हैं और आपको ऐसी बीमारियाँ हो सकती हैं।
And all these cases,
अगर आप इन सभी चीज़ों को समझते हैं तो फिर अब आपके पास उत्तर होगा कि क्यों आप अभी तक चंगे नहीं हुए।
the answer.
आप मानमिन के सदस्य हैं, आपको कभी भी कैंसर नहीं हुआ और ना ही आपको कभी भी कोई ऐसी बीमारियाँ हुई जो मृत्यु को लेकर आती हैं।
I hope you will always be healthy.
मैं आशा करता हूँ कि आप हमेशा स्वस्थ बने रहेंगे।
Let me conclude the message.
मैं आपको इस संदेश का सारांश देता हूँ। मसीह में प्रिय भाइयों और बहनों, इस बार मैंने आपको स्वर्ग के राज्य के बारे में बताया और उनके बनावटों के बारे में बताया और बहुत से स्वर्ग के राज्यों के बारे में बताया।
You,
क्या आप अब इन सभी बनावटों को अपने मन में याद कर सकते हैं?
the spiritual realm,
आज मैंने आपको स्वर्ग के राज्य की बनावटों के बारे में बताया और अगले संदेशों में मैं आपको गहराई से अलग-अलग रहने के स्थानों के बारे में बताऊंगा। और ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो गहराई के साथ स्वर्ग की किताबों में नहीं लिखी, लेकिन मैं आपको इन संदेशों में उन सभी बातों को बताऊंगा। इसलिए मैं आपसे चाहता हूं कि आप इन सभी संदेशों को ध्यानपूर्वक सुनें और स्वर्ग का राज्य वो आपके हृदय में आने पाए और आप उन सभी योग्यताओं को प्राप्त करने पाए ताकि आप बेहतर स्वर्ग के राज्य में जाने पाएँ।
said in Luke chapter 17,
यीशु ने लूका सत्रह अध्याय उसके इक्कीस पद में कहा, क्योंकि परमेश्वर का राज्य तुम्हारे बीच में है।
the heavenly dwelling places are not
स्वर्ग में आपके स्थान की नियुक्ति वो परमेश्वर के द्वारा नहीं दिया गया है,
by God. According to the measure of spirit that you have cultivated,
लेकिन वो आपके द्वारा, आपकी आत्मा के द्वारा जितना ज़्यादा आपने अपने हृदय को आत्मा के अनुसार जोता है, उसके अनुसार आपको स्वर्ग के राज्य में स्थान मिलेगा।
life to the kingdom.
होने पाए आप पिता परमेश्वर के वचनों के अनुसार जीने पाए और आप अपना जीवन आप पिता परमेश्वर के लिए देने पाए जितना ज़्यादा संभव हो सके, ताकि आप यरूशलेम में जाने पाए जो कि स्वर्ग में सबसे बेहतर स्थान है। प्रभु यीशु मसीह के नाम से मैं प्रार्थना करता हूँ।